नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अनुराग और स्वागत है आपका हमारी एक और नई वीडियो में। सो फाइनली गाइस, इस वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूँ फ्रोंक्स के सभी कलर्स के बारे में, कौन सा कलर इजी टू मेंटेनेंस है, किसकी रीसेल वैल्यू ज़्यादा अच्छी है और आपको कौन सा कलर लेना चाहिए अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए गाड़ी को रख रहे हैं। सबसे पहले कॉमन कलर की बात करें तो सबसे पहला नेक्सा ब्लू कलर आता है। ये कॉमन कलर है, नेक्सा की गाड़ी है तो ब्लू कलर तो ये आपको देखने को मिलेगा। ये हाई मेंटेनेंस कलर है। डार्क शेड के जितने भी कलर आते हैं ये हाई मेंटेनेंस होते हैं, चाहे फिर आप डेंट पेंट की बात कर लीजिए या फिर डेली लाइफ के अंदर गाड़ी को साफ वगैरह करने के अंदर बात कर लीजिए। जो डार्कर शेड के कलर होते हैं उन पर डस्ट वगैरह ज़्यादा दिखती है, आपको ज़्यादा है वो डेली गाड़ी को साफ है वो करना पड़ेगा। इस नेक्सा ब्लू कलर के साथ में एक प्रॉब्लम ये भी है कि अगर आप गाड़ी लॉन्ग टर्म के लिए रख रहे हैं तो ये कलर बिल्कुल भी अच्छा नहीं है, क्योंकि इस पर आपको जो पैनल वगैरह इनमें आपको स्वेल मार्क्स वगैरह है वो डार्क कलर के अंदर ज़्यादा देखने को मिलेंगे। इवन द टाइम वो होते चले जाएंगे। साथ ही डार्क शेड का कलर है तो ज़्यादा टाइम के लिए अगर आप गाड़ी रखोगे तो ये जो डार्क शेड है ये थोड़ी थोड़ी आपको फेड है वो नजर आने लग जाएगी, तो कहीं ना कहीं इसमें प्रॉब्लम है वो रहती है। दूसरी प्रॉब्लम ये है कि अगर आप डेंटिंग पेंटिंग इस कलर की कराओगे, देखो गाड़ी आपने लिया तो कहीं ना कहीं टच तो वो होगी, तो बम्पर अगर आप रीपेंट करवाओगे तो कहीं ना कहीं आपको डिफरेंस है वो डार्क शेड के कलर के अंदर देखने को मिलेगा। तो नेक्सा ब्लू कलर के साथ में प्रॉब्लम है वो रहने वाली अगर आप कलर लेना चाह रहे हैं। दूसरा आपका कलर आता है कि स्प्लेंडेड सिल्वर कलर। ये काफ़ी कॉमन कलर है, इसकी रीसेल वैल्यू ज़्यादा आपको अच्छी मिल जाएगी क्योंकि एक तो ये लाइटर शेड का कलर है, साथ ही ये कॉमन कलर है एंड इसकी जो इजी टू मेंटेनेंस ये कलर है, अगर आप डेंट पेंट भी करवाओगे तो कलर के अंदर ज़्यादा डिफरेंस आपको देखने को नहीं मिलेगा। साथ ही आपको गाड़ी है वो डेली साफ भी नहीं करनी पड़ेगी, डस्ट वगैरह इस कलर पर आपको इतनी ज़्यादा है वो नहीं देखने को मिलेगी। साथ ही आपको इसकी एवरेज रीसेल वैल्यू है वो देखने को मिल जाएगी। नेक्सा ब्लू कलर के कंपेरिजन में आपको रीसेल वैल्यू है वो ज़्यादा अच्छी मिलेगी क्योंकि ये जो लाइटर शेड के इंडिया में कलर होते हैं ये इजीली बिक जाते हैं, वरना डार्क शेड के कलर है वो इजीली नहीं बिकते हैं। कल को अगर आप फ्रोंक्स बेचना चाहोगे जो स्प्लेंडेड सिल्वर कलर है वो इजीली बिक जाएगा। थर्ड नंबर पे आपका अर्थन ब्राउन कलर आता है। ये यूनिक कलर है, अलग प्रकार के कार एंथुजियास्टिक लोग को पसंद आता है। ये हाई मेंटेनेंस कलर है क्योंकि ये डार्क शेड का कलर है, साथ ही इसकी लो रीसेल वैल्यू है क्योंकि ये कलर सभी लोगों को पसंद नहीं आते हैं। तो कल को अगर आप फ्रोंक्स बेचना चाह रहे हो तो इजीली नहीं बिकेंगी। एंड शॉर्ट टर्म के लिए अगर आप रख रहे हो तो बिल्कुल भी ये वैल्यू फॉर मनी नहीं है। अगर आप लॉन्ग टर्म के अंदर भी रखोगे तो ये जो कलर है आपका शेड है वो धीरे धीरे ये लाइटर है वो पड़ने लग जाएगी। फोर्थ नंबर पे आपका most popular pearl arctic white colour आता है। ये कलर ऐसा कलर है कि इंडिया में काफ़ी ज़्यादा इस कलर की गाड़ियाँ बिकती हैं। कॉमन कलर है, इजी टू मेंटेनेंस है, गाड़ी को आपको सप्ते हफ्ता में एक बार ये वो धोनी पड़ेगी, डस्ट इतनी ज़्यादा नहीं दिखेगी। हाई रीसेल वैल्यू कलर है क्योंकि अगर आप आज गाड़ी ले रहे हो और आज अगर आप बेचना चाह रहे हो तो व्हाइट कलर है वो इजीली बिक जाएगा। एंड अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए भी फ्रोंक्स रखना चाह रहे हो तो ईजिली रख सकते हो। लॉन्ग टर्म के अंदर भी व्हाइट कलर के अंदर कोई भी फेड का डिफरेंस आपको देखने को नहीं मिलेगा। एंड अगर आप को डेंट पेंट भी करवाओगे तो आपको नए पार्ट जो अभी पेंट हुआ हुआ है और गाड़ी जो अभी पुरानी जो पेंट हुई हुई है उनमें आपको ज़्यादा डिफरेंस वो देखने को नहीं मिलेगा।
फिफ्थ नंबर पे आपका ओपुलेंट रेड कलर आता है। ये भी आपको यूनिक कलर है, अलग प्रकार के कार एंथुजियास्ट लोगों को पसंद आता है। ये वेरी करता है कि अगर आप कल को गाड़ी बेच रहे हो तो कस्टमर कैसा है, यंग एज का कस्टमर है तो उसको ओपुलेंट रेड, रेड कलर है वो पसंद आ जाएगा। फिर भी देखो भाई जो सेकंड हैंड कार मार्केट है उसमें ये कलर वगैरह है जो डार्कर शेड के कलर है वो कम बिकते हैं, इनकी रीसेल वैल्यू वो कम ही रहती है। एंड सिक्स नंबर पे नया कलर आता है ब्लूइश ब्लैक कलर। जो फ्रोंक्स को रिवील किया गया था उस टाइम इस कलर को लॉन्च नहीं किया गया था, लेकिन आप Maruti करिए कि bluish colour, bluish black colour के अंदर भी आपको फ्रोंक्स है वो देखने को मिलेगी। ये यूनिक कलर है, आपको कम ही लोगों के अंदर देखने को मिलेगा। ये डिपेंड करता है अगर आप कल को गाड़ी बेच रहे हो तो कौन सा कैसा कस्टमर है, ये उस पर डिपेंड करेगा। वो आपको अगर यंग एज का होगा तो आपको इसी कलर के ज़्यादा पैसे भी दे देगा। ये शॉर्ट टर्म के लिए अच्छा कलर है, लॉन्ग टर्म के लिए ब्लैक कलर ज़्यादा अच्छा नहीं रहेगा। आपको स्वेल मार्क्स अगर आप लंबे समय के लिए फ्रोंक्स रखोगे तो आपको स्वेल मार्क्स है वो ज़्यादा दिखाई देंगे। आपको शेयर में कोटिंग वगैरह जो भी आफ्टर मार्केट होती है वो आपको करवानी पड़ेंगी। साथ ही हाई मेंटेनेंस कलर है, ब्लैक कलर आपको पता ही है कि कितनी ज़्यादा ये साफ सफाई है कलर मांगता है। एंड ये दूसरा ये है कि जो मैंने कस्टमर वाली आपको बात बताई है, एंड अगर बात करें अगर आप नॉर्थ के अंदर रह रहे हो तो ये कलर आपके लिए इतना ज़्यादा अच्छा नहीं होगा, क्योंकि जो डार्कर शेड के कलर हैं ये हीट ज़्यादा पकड़ते हैं। राजस्थान वगैरह जैसे एरिया के अंदर तो ये कलर इतने ज़्यादा भी है वो अच्छी तरीके से नहीं है वो वर्क कर पाते हैं। एसी वगैरह थोड़ी इन कलर के अंदर वो प्रॉब्लम रहती है। सेवन नंबर पे आपका ग्रैंडवेयर ग्रे कलर आता है। ये कलर भी थोड़ा डार्कर शेड का कलर है। ब्लैक कलर आने से पहले लोग इसी कलर को ब्लैक कलर मांग के मांग के वो लेते थे। ये कलर भी रेयर कलर है, आपको काफी सारे Baleno इस कलर के अंदर देखने को मिल जाएंगी। जिनको ब्लू वगैरह फ्रोंक्स वो देखने को अच्छे नहीं लगते तो वो इस कलर के अंदर खरीद लेते हैं। ये भी हाई मेंटेनेंस कलर है, लो रिसेल वैल्यू है एंड शॉर्ट टर्म का कलर है। लॉन्ग टर्म के लिए अगर आप ये जो डार्कर शेड के कलर रखोगे तो इनमें आपको स्वेल मार्क्स हो गए, या फिर जो Maruti कार के अंदर छोटे जो डेंट आते हैं टाइम के बाद में, जो इनकी मेटल सीट है वो थोड़ी सी कमजोर हो जाती है, तो ये डार्कर शेड के कलर के अंदर आपको ज़्यादा देखने को मिलेगी एज कंपेयर टू आपको लाइटर शेड के कलर है जो स्प्लेंडेड सिल्वर है, आर्कटिक व्हाइट है। साथ ही आपको डुअल टोन कलर ऑप्शन भी है वो भाई फ्रोंक्स के अंदर देखने को मिल जाता है। नॉर्मल कलर से डुअल टोन आपका सोलह हज़ार रुपये एक्सपेंसिव रहता है एक्स शोरूम के अंदर, एंड ऑन रोड की बात करें तो ये अठारह हज़ार रुपये का डिफरेंस है वो चला जाता है। सिर्फ आपको अल्फा टॉप एंड वेरिएंट के अंदर ही देखने को मिलेगा। एक तो आपको नेक्सा ब्लू कलर के अंदर, साथ ही आपको रेड कलर के अंदर एंड अर्थन ब्राउन कलर के अंदर भी आपको ब्लैक कलर की रूफ है वो देखने को मिल जाएगी। मुझे नहीं लगता कोई भी ब्राउन जो सॉरी फ्रोंक्स का ये इतना डुअल टोन कलर वाला जो ऑप्शन है वो कोई खरीदेगा, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंसिव वो पंद्रह सोलह लाख रुपए के समथिंग है वो चला जाता है। तो पंद्रह सोलह लाख में मुझे नहीं लगता कोई फ्रोंक्स है वो खरीदने वाला है। तो गाइस ये था फ्रोंक्स की कलर को लेकर एक शॉर्ट इन्फॉर्मेशन वीडियो। मिलते हैं इसी प्रकार के इंटरेस्टिंग टॉपिक को लेकर, तब तक के लिए take care and bye bye.